नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में fast कैसे लिखे। ये जो सवाल है बहुत सारे बच्चे कमेंट किए थे कि सर ba परीक्षा में fast कैसे लिखे, ba परीक्षा में तेज़ कैसे लिखे, कम समय के अंदर ज़्यादा कैसे लिखे, इसके ऊपर बताइए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताऊँगा कि ba परीक्षा में अगर आप fast लिखना चाहते हैं, अगर आप तेज़ लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है और कैसे करना है, सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊँगा। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है कि अगर आप एग्जाम में fast लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये करना है कि आपको घर पे लिखने का अभ्यास करना है। देखिए एग्जाम के अंदर अगर आप fast लिखना चाहते हैं तो उसके लिए कोई भी ऐसी शक्ति नहीं है या फिर कोई भी ऐसा पदार्थ नहीं है जिसको पिला करके या फिर कुछ ऐसे दैवी शक्ति करके आपको जो है कि लिखने का अभ्यास हो जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। यानी कि एग्जाम में अगर आपको fast लिखना है तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको घर पर लिखने का अभ्यास करना होगा। आपको क्या करना है कि डेली आपको घर पर यानी कि पेपर एग्जाम से पहले, एग्जाम से पहले आपको क्या करना है, कम से कम एग्जाम से पंद्रह या बीस दिन पहले या फिर एक हफ्ता पहले आपको क्या करना है कि घर पे आपको रोज़ कम से कम पाँच या छः पेज, सात पेज, आठ पेज आप जितना लिख सकते हैं आपको अधिक से अधिक लिखने का अभ्यास करना है। क्योंकि आप लिखने का अभ्यास करेंगे तो इससे क्या होगा कि आपका जो हाथ है बैठ जाएगा, उसके बाद से आपकी राइटिंग सुधर जाएगी और आप fast लिख पाएंगे। क्योंकि जब आप लिखने का अभ्यास करते हैं तो उस समय क्या होता है, आपको पता चलता है कि कहाँ गलती हो रहा है, कहाँ किस तरीके से लिखना है, शब्द कहाँ गलत हो रहे हैं, कहाँ मैं शब्दों को टेढ़ा लिख रहा हूँ, किस तरीके से लिखूंगा तो मैं fast लिख पाऊंगा। यानी कि आपको खुद से सेल्फ से आपको पता चल जाएगा कि किस तरीके से लिखूंगा तो कैसे मैं लिख पाऊंगा। तो इसलिए आपको क्या करना है कि एग्जाम शुरू होने से एक हफ्ता पहले या फिर पंद्रह बीस दिन पहले आपको घर पे लिखने का अभ्यास करना है। जितना ज़्यादा आप अभ्यास करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। उसके बाद से दूसरी बात आपको ध्यान में ये रखना है कि जो आपके शब्दों के ऊपर की लाइनिंग होती है आपको सीधा खींचना है। मैं बहुत सारी वीडियो में बता चुका हूँ कि शब्द के ऊपर की जो लाइनिंग होती है उसको सीधा खींचने का अभ्यास कीजिए। आप क्या कीजिए कि शब्द के ऊपर की जो लाइनिंग है, आप अगर बहुत ज़्यादा fast लिखना चाहते हैं तो शब्द के ऊपर की लाइनिंग पर सीधा खींचना शुरू कर दीजिए। यानी कि शब्द के ऊपर की जो लाइनिंग होती है, जैसे ये जो शब्द लिखा गया है इसके ऊपर की जो लाइनिंग खींचा गया है, अगर लाइनिंग आपकी सीधा है तो समझ लीजिए कि आपका राइटिंग खराब नहीं होगा। और जो आपका राइटिंग खराब नहीं होगा तो आप जितना चाहें उतना fast लिख सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आपको दूसरी बात आपको याद रखना है कि आपको शब्द के ऊपर की लाइनिंग सीधा खींचना है जिससे कि आपका राइटिंग खराब ना हो और आप जितना fast चाहे उतना fast आप लिख सकें। लेकिन इसके लिए क्या करना होगा, इसके लिए आपको पेपर से एक हफ्ते दो हफ्ते पहले इसका अभ्यास करना होगा। अचानक से आप लाइनिंग सीधा नहीं खींच पाएंगे। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं एग्जाम में यही गलती करते हैं और ये जो गलती है बहुत सारे बच्चे करते हैं, लाइनिंग सीधा नहीं खींचते हैं। और बहुत सारे बच्चे तो लाइनिंग खींचते ही नहीं है। बहुत सारे बच्चे बस शब्द को लिख देते हैं और ऊपर की लाइनिंग छोड़ देते हैं और इसकी वजह से क्या होता है, एग्जामिनर उनका बहुत ज़्यादा नंबर काटता है। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है। इसके लिए आपको घर पर एग्जाम से पंद्रह से या फिर दस दिन या सात दिन पहले आपको इसका अभ्यास करना है।
आपको शब्दों को ऊपर की जो लाइनिंग होती है, शब्दों को सीधा लिखना है और शब्दों के ऊपर की जो लाइनिंग होती है उसको खींचने का प्रयास करना है, उसको लिखने का प्रयास करना है। शब्द के ऊपर की लाइनिंग किस तरीके से खींचा जाता है कि सीधा रहे, इसका अभ्यास आपको घर पर करना है। उसके बाद से तीसरी बात आपको याद रखना है कि आपको एग्जाम में अगर fast लिखना है तो उसके लिए आपको एक अच्छे पेन का चुनाव करना होगा। पेन का चुनाव बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अगर आप किसी ऐसे पेन का चुनाव कर लेते हैं जो आपके लिए अच्छा नहीं है, यानी कि अगर आप किसी ऐसे पेन का चुनाव करते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा मोटा है तो भी आपको दिक्कत होगा, या फिर अगर आप ऐसे पेन का चुनाव कर लेते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा पतला है तो भी आपको दिक्कत होगा। तो दोनों कंडीशन में आपको बात याद रखना है, दोनों कंडीशन में आपको ध्यान रखना है कि आपको एक ऐसे पेन का चुनाव करना है जो न तो ज़्यादा मोटा हो और न ही ज़्यादा पतला हो। आपको ऐसे पेन का चुनाव करना है जो आपके लिए अच्छा हो, जिससे आप अच्छे तरीके से लिख पाएँ, पकड़ने में कोई दिक्कत ना हो और जिससे हाथ ज़्यादा दर्द ना करे। तो आपको क्या करना है, आपको पेन का चुनाव करना है, एक अच्छे पेन का चुनाव करना है। और यहाँ पे अच्छे पेन का चुनाव नहीं करना है, साथ ही साथ आपको क्या करना है कि मार्केट से जो आप नया पेन खरीद के लाते हैं, मार्केट से जो नया पेन खरीद के लाते हैं उससे डायरेक्ट पेपर में कभी नहीं लिखना है। अगर आप fast लिखना चाहते हैं तो इसके लिए क्या करना है कि जो नया पेन आप खरीद के लाते हैं घर पे आपको उससे एक पेज लिख लेना है। उसके बाद से जब आपका पेन, जो नया पेन आप खरीद के लाए हैं, जब आपका पेन अच्छे तरीके से चलने लगे उसके बाद से उस पेन को लेकर के जाना है एग्जाम में और उस पेन से आपको एग्जाम में लिखना है। उससे क्या होगा कि जो आपका पेन है घर्षण कम होगा और उससे आप ज़्यादा लिख पाएंगे। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको एक अच्छे पेन का चुनाव करना है और नए पेन से डायरेक्ट पेपर में नहीं लिखना है, नए पेन से घर पे एक पेज लिख लेना है और जब पेन अच्छे तरीके से चलने लगे फिर उस पेन से आपको एग्जाम में लिखना है। तो तीसरी बात आप याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, चौथा काम आपको क्या करना है, एग्जाम में अगर आप लिख रहे हैं और उस समय अगर आपका हाथ दर्द कर रहा है तो उस समय क्या करना है कि आपको कम से कम एक मिनट तक अपने हाथों को आराम देना है, यानी कि एक मिनट तक आपको लिखना बंद कर देना है और एक मिनट बाद फिर से आपको लिखना शुरू करना है। ये जो तरीका है ना, बहुत सारे बच्चे अप्लाई नहीं करते हैं। बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि अगर मैं एक मिनट तक आराम करूंगा तो इससे मेरा समय चला जाएगा और मेरे क्वेश्चन छूट जाएंगे, लेकिन ये बिल्कुल भी गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ध्यान समझिए, मान लीजिए कि अगर आप एग्जाम में लिख रहे हैं और तीन से चार पेज या फिर आठ पेज या दस पेज लिखने के बाद आपका हाथ दर्द कर रहा है और उस कंडीशन में अगर आप लिखते जा रहे हैं लिखते जा रहे हैं तो इससे क्या होगा कि आपका राइटिंग खराब होगा। प्लस दूसरी बात कि आप स्पीड नहीं लिख पाएंगे, आपकी स्पीड नहीं बढ़ पाएगी क्योंकि आपका हाथ दर्द कर रहा है और आपको पता है कि जब आपका हाथ दर्द करता है तो उस समय आप शब्दों को लिखना चाहते हैं लेकिन आप लिख नहीं पाते हैं, लिखते भी हैं तो बहुत धीरे धीरे लिखते हैं, यानी कि आपकी जो स्पीड होती है बहुत ही कम हो जाती है उस समय जब आपका हाथ दर्द करता है। तो एग्जाम में लिखते समय जब भी आपका हाथ दर्द कर रहा है तो उस समय आपको कम से कम एक मिनट तक रुक जाना है और एक मिनट तक अपने हाथों को आराम देना है या फिर डेढ़ मिनट तक अपने हाथों को आराम देना है, उसके बाद से आपको लिखना शुरू करना है। इससे क्या होगा कि एक मिनट तक आराम करने के बाद फिर से जब आप लिखना शुरू करते हैं तो आपकी स्पीड बहुत ही तेज़ हो जाती है, यानी कि आपकी स्पीड बढ़ जाती है और आपका राइटिंग भी ख़राब नहीं होता है। आपने ध्यान दिया होगा कि जब आपका हाथ दर्द करता है और उस समय आप लिख रहे होते हैं तो उस समय आपका राइटिंग बिगड़ता है, यानी कि आप जितना लिखते जाते हैं ना उतना आपका राइटिंग बिगड़ता जाता है, बिगड़ता जाता है। इसलिए आपको चौथी बात याद रखना है, ध्यान रखना है कि आपका हाथ जब भी दर्द करे तब आपको क्या करना है कि कम से कम एक या डेढ़ मिनट तक हाथों को आराम देना है, उसके बाद से आपको लिखना शुरू करना है। अब आगे बढ़ते हैं, पांचवी बात आपको याद रखना है। पांचवी बात आपको याद रखना है कि आपको पोजीशन का ध्यान रखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, आपको ध्यान में रखना है कि आपको पोजीशन का ध्यान रखना है। और पोजीशन का मतलब क्या है उसको समझिए। पोजीशन का मतलब ये हुआ कि आपको पता है कि जब आप एग्ज़ाम में जाते हैं तो एग्ज़ाम में आपको लिखना होता है बेंच के ऊपर, यानी कि जो बेंच होता है, डेस्क होता है, उसके ऊपर रख करके आपको लिखना होता है। तो जो आपका हाथ होता है, हाथ आपका क्या होता है, हाथ आपका जो होता है पेपर पे होता है, यानी कॉपी के ऊपर होता है, और जो आपका कोहनी होता है वो होता है बेंच पे। तो आपको पोजीशन का ध्यान ये रखना है कि आपको एग्ज़ाम में ये देखना है कि जो आपका पोजीशन है, आपका पोजीशन किस तरह का है। यानी कि एग्ज़ाम में आप ज़मीन पर बैठ के तो लिखते नहीं है, एग्ज़ाम में आप बेंच पर बैठ करके लिखते हैं। तो आपको क्या करना है कि एग्ज़ाम से एक या दो हफ्ते पहले जब आप घर पे लिखने का अभ्यास कर रहे हो तो उस समय भी आपको पोजीशन का ध्यान रखना है। पोजीशन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। अगर आप घर पे भी उसी पोजीशन में लिखने का अभ्यास करेंगे तो एग्जाम में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि मान लीजिए कि अगर आप घर पे ज़मीन पर बैठ के अभ्यास कर रहे हैं, यानी कि अगर आप घर पे ज़मीन पर बैठ करके लिख रहे हैं और एग्जाम में जा करके अगर आप बेंच पर लिखेंगे तो उस समय बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है आपकी राइटिंग पर और आपकी स्पीड पर। तो इसलिए क्या करना है कि घर पर भी आप कोशिश कीजिए कि आपके पास एक बेंच हो तो आप बेंच पर भी बैठ करके लिखिए, नीचे आप डेस्क लगा लीजिए, उस तरीके से बैठ करके लिखिए, क्योंकि जो आपका हाथ है और जो कोहनी है ये जो है कि सीधा होना चाहिए, यानी कि हाथ और कोहनी जो है इसका जो है कि पोजीशन डायरेक्शन सीधा होना चाहिए, तभी आप अच्छे तरीके से लिख पाएंगे और fast लिख पाएंगे। तो आपको क्या करना है कि घर पे पोजीशन का ध्यान रखना है, आपको उसी पोजीशन में लिखना है जिस पोजीशन में आपको एग्जाम देते समय लिखना है। यानी कि एग्जाम देते समय आप जिस पोजीशन में बैठते हैं, जिस पोजीशन में आप लिखते हैं, आपका कोहनी जहाँ रहता है, यानी कि कोहनी आपका बेंच पर रहता है, तो घर पर भी आपको कोशिश करना है कि बेंच पर ही लिखें, जिससे कि आपका पोजीशन सेट हो जाए और उस कंडीशन में जब एग्जाम में आप लिखें तो आपका राइटिंग भी अच्छा हो जाए और उस कंडीशन में आप fast लिख पाएँ। तो इन पांच बातों को आपको ध्यान में रखना है और इन पांचों बातों को फॉलो करना है, जिससे कि आपकी राइटिंग में सुधार हो जाए और आप परीक्षा में जितना चाहें उतना तेज आप लिख सकें। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।